Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel Learning with Pace तो हम लोग EBS की सीरीज को शुरू कर रहे हैं तो अभी हम 3rd class की EBS को complete करेंगे फिर हम 4th and 5th class की EBS को complete करेंगे तो हम इस सीरीज को complete इस तरीके से करेंगे कि हम line to line नहीं पढ़ेंगे बलकि अब हम ऐसे पढ़ेंगे कि जो भी सीटेट के point of view से जितना important होगा सिर्फ उसी चीज को हम यहाँ पर जानेंगे तो यह class 3rd की EBS है, first chapter है तो first chapter से जो भी important बनता है उसको हम अभी पढ़ेंगे तो यहाँ पर आओ यहाँ पर मैंने highlight करके रखा हुआ है अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना EBS NCRT बढ़ने का फायदा यह है कि main content तो आपका तयार होगा ही होगा EBS की pedagogy भी clear हो जाएगी Children learn a lot from people and things in their environment देखो बच्चे जो हैं वो अपने आसपास के लोगों से अपने environment से बहुत सारी चीज़े learn करते हैं बहुत सारी चीज़े सीखते हैं तो यहां पर कोन से बच्चों की बात हो रही है बहुत चोटे बच्चों की यहां पर बात हो रही है वो बच्चे है primary class के first से लेकर fifth class तक के बच्चे हैं तो यह अपने आसपास के लोगों से बहुत सारी चीज़े learn करते हैं, जैसे कि parents से, siblings से, दोस्तों से, school में, teacher से, and अपने environment में जो भी ये आसपास चीज़े देखते हैं, पेड, पोदे, animal, इन सभी से बहुत सारी चीज़ें ये सीखते हैं, okay? So, through this lesson, children should be given an opportunity to observe nature, not just sit in the class and read their lesson. तो important line आ गई न, देखो, यहां पर ये कहा गया है कि, since ये lesson जो है, ये nature के बारे में हैं, तो as a teacher, अब आपको क्या करना है? As a teacher आपका अब ये duty बनता है, कि आपना बच्चों को class के बाहर लेकर जाओ, and बच्चों को paid, पोधे, and हो सके, तो animals दिखाने की कोशिश करो, ताकि बच्चे नेचर के साथ जुड़के, reality को देखकर learn कर सके, ठीक है? तो आपने न, बच्चों को class तक सीमित नहीं रखना, ध्यान रखना है, कि हमें बच्चों को class तक सीमित नहीं रखना, कि class में बैठे हैं, class में ही पढ़ रहे हैं, नहीं, अगर कोई ऐसा chapter आता है, जिस chapter के through, हम बच्चों को class से बाहर ले जाकर learning करा सकते हैं, तो as a teacher हमें ऐसा ही करना है, जैसे कि एक nature का topic है, अब आप बच्चों को class से बाहर ले जाओगे, तो कहां लेकर जाओगे, पेड पोधे दिखाने ले जाओगे, तो देखो, जब आप पेड पोधे दिखाने ले जाओगे, तो इस तरीके से आप बच्चों को learn करा सकते हो, कि बच्चों को बोलो कि आप पेड पे किन animals को देख रहे हो, हाला कि animals में वो pigeon को भी गिनेंगे, वो crow को भी animals में गिनेंगे, वो इनको bird नहीं मानेंगे, क्योंकि बच्चे अभी छोटे हैं, उनको animals का classification नहीं आता, तो बच्चे यहाँ पर सभी का नाम बता देंगे, यहाँ pigeon है, यहाँ squirrel है, यहाँ crow है, यहाँ monkey है, यहाँ cheat यहाँ है, मतलब यह सारी चीजे बच्चे बता देंगे, तो इससे होगा क्या, देखो बच्चे ना, real life के साथ अपनी learning को जोड़ कर learn करेंगे, ठीक है, अब चलिए, आगे वाले point पे चलते हैं, यहाँ पर, यह भी बहुत important है, तो देखो इस book में आप notice करोगे, कि insect, birds, reptiles and mammals, इन सभ के लिए सिर्फ एक word यूज किया गया है, animal, लेकिन ऐसा क्यों है, ऐसा इसलिए है, क्योंकि at this age, बच्चे अभी बहुत चोटे हैं, primary class के बच्चे हैं, so they cannot classify animals into different categories, तो इतने बच्चों को नहीं पता कि insect, bird, reptiles and mammals में क्या difference होता है, तो इसलिए इस book के chapter में animals लिखा हुआ है, insect, bird, reptiles and mammals के लिए, क्योंकि बच्चों को जो है, different animals के different categories का classification नहीं आता, तो ये भी line बहुत important हो जाती है, ध्यान रखनी है ये चीज़े आपने, okay, now try to find out what children understand by the word animal, अब as a teacher, आप पहले तो नहीं बच्चों से ये पूछोगे कि बेटा, animal word का मतलब क्या होता है, तो हमें यह आपर बच्चों के साथ क्या करना है, interact करना है, और बच्चों के साथ जितना interact, जितना discussion करोगे न, तो उतना ही उनकी learning अच्छी होगी, और वही learning क्या कहलाती है, child centered learning, या learner centered learning, ठीक है, next है, encourage children to collect more details on various animals, और आप बच्चों को encourage करोगे, क्या करोगे, encourage करोगे कि वो various animals, मतलब अलग-अलग animals के बारे में, अलग-अलग information collect करके लेके आएं, तो अब बच्चे कहां से collect करेंगे, घर जाएंगे, घर के आसपास animals देखेंगे, तो वो क्या करेंगे न, अभी अपने आसपास की जो reality है, उससे connect होकर, उससे contact करके reality के साथ, फिर वो learning करेंगे, ओके, चलिए और यही हमारा main मकसद है, देखो आपने एक चीज़ पढ़ी होगी पड़ागोजी में, यही हमारा main मकसद है कि बच्चे अपनी learning को न, real life के साथ अगर जोडेंगे, तो उनकी learning superb होगी है न, चलिए आगे देखते हैं क्या important है, यह रहा, यह वाला part भी बहुत important है, Children love to look at the colors, shapes and movement of the animal, देखो बच्चों को न, जो animals होते हैं, उनके colors देखना पसंद है कि अलग-अलग color के हैं, इसके अलावा shape, इसके अलावा उनका movement, movement का मतलब उनके चाल ढाल, है न, यह सब देखना बच्चों को बहुत पसंद आता है, इसके अलावा, बच्चों को animals की sound ब बच्चे जो है, animals की sound सुनना बहुत पसंद करते हैं, और अगर इसका experiment करना चाहते हो, आप कर सकते हो, आप YouTube पे कोई भी animal की sound लगाओ, और आपके घर में अगर कोई primary class का बच्चा है, वो भागा-भागा sound सुनने आएगा, ठीक है, तो बच्चों को यह sound सुनना पसंद है, और बच्चे इस sound को सुनके फिर क्या करते हैं, imitate करते हैं, तो आगया एक most important question, कि बच्चे जो हैं क्या करते हैं, imitate करते हैं, और imitate करके learning करते हैं, ठीक है, looking at the diversity in the animal world, putting them under different group is the beginning of the classification, तो आप देखो, यह beginning of classification कब होता है, यह animals का वरगी करन कब शुरू होता है, जब बच्चे animal world में बहुत सारी diversity देख लेते हैं, तब उनको पता चलता है कि हाँ भई, animals में भी क्या होता है, अलग-लग category है, जैसे कि कुछ animals जो हैं, ऐसे हैं, जो trees पे रहते हैं, कुछ ऐसे हैं, जो water में रहते हैं, कुछ ऐसे हैं, जो land में रहते हैं, मतलब जमीन पर र जो कुछ ऐसे animals हैं, जो sky में फ्लाइ करते हैं, आसमान में उड़ते हैं, एंड कुछ ऐसे animals भी हैं, जो हमारे घरों में रहते हैं, जैसे कि बिल्ली हो गए, इसके अलावा और कौन हो गए, कुत्ते हो गए, डॉग्स हो गए, चूहे हो गए, जो reptiles में जैसे कि छिपकली हो चलता है, animals के classification के बारे में, और कब पता चलता है, जब बच्चे animal world में diversity देख लेते हैं, diversity का मतलब है कि अलग-अलग animals को जब बच्चे observe कर लेते हैं, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर important question आ गया, तो यहाँ पढ़ना ऊपर riddle दी गई है, तो riddle से क्या होता है, बच्चे ख riddle 6 की बात की गई है, तो riddle 6 जो है, slow and steady is my pace, I always win when there is a race, तो यहाँ पर किस की बात की गई है, कच्चुए की, खरगोश की बात की गई है, है ना, तो tortoise and rabbit के बारे में, यहाँ पर बात की गई है, यह तो सभी ने सुनी है, कच्चुए और खरगोश की कहानी, सो basically, यह जो riddle 6 है, यह story कहां से ली गई है, पंच तंत्र से, पंच तंत्र में यह story है, the hair and the tortoise है, का मतलब बहुत है खरगोश, तो अब आपको यहाँ क्या याद रखना है, question direct आ सकता है, यह जो story है, the hair and the tortoise कहां से ली गई है, पंच तंत्र स्टोरी से, ठीक है, सो tell children other stories from पंच तंत्र, अब आपने बच्चों को पंच तंत्र के बारे में बताना है, पंच तंत्र की और stories के बारे में बताना है, एंड उनको encourage करना है कि वो stories पढ़े, ठीक है, सो basically यहाँ से important question, यह वाला बनता है, कि the hair and the tortoise, यह story based है, यह जो story है, यह पंच तंत्र की story है, तो देखो यह आगई thumb painting, thumb painting बच्चों को बहुत पसंद आती है, तो अब देखो thumb painting basically कौन सी activity हो गई, तो इस तरीके से हमने जो है, complete करना है EBS को, तो हम देखो इस तरीके से pedagogy करते जाएंगे, तो thumb painting को सी हुई, learning by doing, कैसे, बच्चे अपने thumb का use कर रहे हैं, colors का use कर रहे ह है ना, तो यहाँ पर बच्चे ऐसी learning कर रहे हैं, जो खुद से वो involve कर रहे हैं आपने आपको, है ना, तो learning by doing, खुद को involve करके वो learning कर रहे हैं, तो यह learning सबसे best होती है, चिल्डरन like to do creative activities, बच्चों को creativity तो बहुत पसंद होती है, जैसे कि उनको picture बनाना पसंद है, fingers के साथ, thumb print करना उनको बहुत पसंद है, तो बच्चों को आपने encourage करना है कि वो अपने खुद के design बनाई, देखो as a teacher आपने उनको guide करना है, बट guide कैसे करना है, डारेक्टर की तर हैं, ना कि dictator की तर हैं, ठीक है, तो बच्चों को फ्री छोड़ो, कि आप बच्चों को बोलो कि बच्चों आपका जो मन करें, जैसी आपकी imagination है, उस imagination के हिसाब से आप कुछ picture बना के दिखाओ, thumb print का use करके, तो बच्चे देखो इस तरीके की अलग-अलग picture बनाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, जैसे peacock बना रखा है, इस तरीके से बच्चे क्या करेंगे, thumb print का use करके, अलग-अलग picture बनाएंगे, इसी activity को हम कहते हैं, learning by doing, ओके, चलिए, अब next page पे चलते, यहाँ पर आ गया, यह भी important question है, encourage children to look carefully at the animals and make picture on their own, अब आपने क्या करना है, बच्चों को encourage करना है, कि animals की picture को ध्यान से देखें, और फिर खुद picture बनाएं, ठीक है, animal की pictures को ध्यान से देखकर, फिर खुद ऐसे picture बनाएं, तो बच्चों की यहाँ पर imagination develop होगी, ओके, children may need help when they are making picture in a group, तो जब बच्चे गुरूप में यह work कर रहे होंगे, तो यहाँ पर बच्चों को help की जरूरत पड़ेगी, तो as a teacher आपने बच्चों को बीच में guide करते रहना है, ठीक है, and एक और चीज़ ध्यान रखो, यहाँ पर group word लिखा है, तो that means हमें बच्चों को ना जो है, collaboration में सिखाना है basically, ताकि उनमें cooperation की भावना आए, ठीक है, next देखते हैं, यहाँ पर, यह है Jigsaw Puzzle, ठीक है, यह एक तरीके का game है basically, अब बच्चे जो है, खेल खेल में सीखते हैं, खेल खेल में सीखते हैं, तो Jigsaw Puzzle से भी बच्चे काफी कुछ सीखते हैं, In a Jigsaw Puzzle, a picture is cut in such a way that one has to really think hard to fit the picture together, तो Jigsaw Puzzle आपने बच्चों को देखा होगा, खेलते होगे, यहाँ पर मैं उसकी पिक्चर दिखा देती हूँ, देखो यह रही पिक्चर, तो इस तरीके से cutting piece होते हैं, ऐसे छोटे-छोटे cutting piece होते हैं, तो बच्चों को जैसे इसको ज तो पुरा दिमाग लगता है, ठीक है, तो बच्चों का दिमाग लगेगा, ब्रेन यूज होगा, उपर से साथ के साथ वो खेल, खेल में सीख रहे हैं, तो लर्निंग बैस्ट होगी ना, वही है, यहाँ पर वही बात कही गई है, So this activity is beginning to sequence, the sequence will depend on the experience of the child, a squirrel can be smaller or bigger than sparrow, discuss issues related to the sensitivity towards animal in an interactive manner So यह game जो है ना, यह game एक sequence का game है, और बच्चे इस sequence को कैसे लगाएंगे अपने experience के basis पर, जैसे कि कुछ बच्चों के लिए squirrel can be smaller or bigger than a sparrow, मतलब जो squirrel है, जो गिलहरी है, वो चेडियां से बड़ी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, तो बच्चों के experience पर यह depend करेगा, कि वो किस तरीके से sequence को लगाएंगे, अब यहाँ पर important क्या है, यह चीज ध्यान में रखनी है आपको, यह last वाली line, कि हमने बच्चों को, जो है, sensitivity मतलब उनके अंदर install करनी है, towards animal, बच्चे ताकि animals को लेकर भी empathize feel करें, ओके, यह भी बहुत important part है, कि हमें बच्चों में sensitivity को, जो है, install करना होता है, चाहे वो इनसान हो, चाहे वो animals हो, ओके, so interactive manner से हमें, जो है, बच्चों के अंदर sensitivity को install करना है, इसके अलावा, यह jigsaw puzzle, जो है, इसमें जो भी cut out दिये जाते हैं, यह बहुत easy नहीं होते हैं, बच्चे के लिए काफी challenging होते हैं, तो बच्चे इनको easily, ऐसे नहीं है कि simple सा task है, और एक दो minute में बच्चों ने खतम कर इनको जो है, लगाने में बच्चों का पूरा दिमाग लगता है, क्योंकि sequence देखना पड़ता है, इसके अलावा पता नहीं चलता बच्चों के कौन सा cut out कहां पर लगेगा, तो यह task ना काफी engaging task है, लेकिन ध्यान रखना, engaging task तो है ही, इसके अलावा काफी creative and काफी interesting task है, so encourage more such activity and appreciate their work, तो आपको इस तरीके की activities, जैसे की jigsaw, puzzle and other activities, जैसे की thumbprint activity हो गई, तो ऐसी activity, जिसे हम कहेंगे learning by doing activity, बहुत जादा होनी चाहिए class में, and बच्चे जब अच्छा काम करें, तो उनको उनके काम के लिए, and not only अच्छा, बच्चे जब भी काम करें, तो उनको appreciate करो, तो यह होगे हमारा first chapter, अब next chapter है, the plant fairy, second chapter है यह, तो यहाँ देखो कि बच्चे game खेल रहे हैं, तो आपको पदा चलेगा कि बच्चे game में किस तरीके से नई नई चीजों को सीखते हैं, तो यह है बच्चों की दीदी, जो plant fairy बनी हुई है, मतलब पोदों की परी बनी हुई तो अब game ऐसा है कि जो plant fairy कहेंगी बच्चों को वही करना होगा, तो plant fairy जिस भी पोदे को चूने के लिए कहेंगी, जिस पोदे को टच करने के लिए कहेंगी, तो बच्चों को वही पोधा टच करना पड़ेगा, तो जैसे कि अम्मू को बोला गया कि marigold plant को टच करो, तो अ अलावा दयाराम की बात करें, तो वो नीम के पेड के पास खड़ा हो गया, तो बच्चे यहाँ पर activity के थूप पेड पोधों के बारे में सीख रहे हैं, ठीक है, चिल्ड्रेन केन बी आस्ट, बाइवट नेम गेम्स लाइक चुबंचुपाई एंड अन्ताक्षरी आर कॉल अन्ताक्षरी को क्या कहा जाता है, अब ऐसा आप क्यू करेंगे, देखो इसके पीछे reason भी है, आपको पता है कि इंडिया में diversity है, अब ये diversity बहुत चीजों की है, जैसे cultural diversity है, राइट, तो हर बच्चा अलग-अलग background से है, अलग-अलग culture से belong करता है, तो जब आप बच्च क्या कहा जाता है, इस game को क्या कहा जाता है, तो जब बच्चे जवाब देंगे न, तो एक तो बच्चों को एक दूसरे के culture के बारे में पता चलेगा, ये बहुत important line है, इसको ध्यान रखना, कि बच्चों को एक दूसरे के culture के बारे में पता चलेगा, और दूसरा important point ये है, कि बच्चों को एक अंदर से ऐसे confidence आएगा कि उनके culture की भी उतनी ही value है जितनी दूसरों के culture की है, ठीक है, तो आपको इन चीजों को ध्यान में रखना है, so as a teacher आप बच्चों के साथ इस तरीके से interact कर सकते हैं, next step, by playing this game, children will see the diversity in plants for themselves, जिस तरीके से अभी हमने देखा कि दीदी plant fairy बनी हुई थी, बच्चे जो है उनी जो पेड़ पोधे उनको टच कर रहे थे, जिन पेड़ पोधो को plant fairy ने कहा था टच करने को, so ये game जो है, बच्चे भी खेल सकते हैं, आपकी class के, तो जब बच्चे ये game खेलेंगे, उनको plant की diversity के बारे में पता चलेगा, तो diversity plant की क्या होगी, जैसे कि उनको ये पता चलेगा कि bushes क्या होती हैं, है ना, मतलब जाड़ियां क्या होती हैं, पेड क्या होते हैं, पोधे क् तो उनको ये सब पता चलेगा, उनको ये भी पता चलेगा, कुछ पोदे छोटे हैं, कुछ पोदे बड़े हैं, कुछ पोदे बिलकुल मिडल उसमें आते हैं, तो बच्चों को पेड पोदों की डाइवरसिटी के बारे में पता चलेगा, इसके अलावा उनको फूल पतियों क के बारे में पता चलेगा बच्चों को पता चलेगा कि जो पेड के जो पतियां होती हैं किसी पेड की पती नुकीली है किसी की बहुत छोटी है और किसी पेड की पतियां बहुत लंबी है इसके लावा किसी पेड की पतियां एकदम गोल है किसी पेड की पतियां जो है वो पान shape की बनी हुई है, so इस तरीके से बच्चों को plants की diversity के बारे में पता चलेगा ठीक है, तो बच्चे यहाँ पर देखो क्या कर रहे हैं, कि बच्चे यहाँ पर खेल-खेल में सीख रहे हैं, है ना अब as a teacher आपको यह भी कर रहा है कि हर बच्चे जो है plant fairy जब हर बच्चे को plant fairy बनने का मोका मिलेगा, तो उनका confidence भी boost up होगा ओके, एंड बच्चों को जो है, इस खेल में अलग-अलग plant के paid podo के classification के बारे में पता चलेगा, जैसे कि देखो यहाँ बताया हुआ है, कि जो paid की पत्तियां होती हैं देखो, वो कितनी अलग-अलग shape की होती है तो बच्चों को इन shape के बारे में भी पता चलता है Now children may collect different type of fallen leaves, find out the name of their plants, अब यह activity दी जा सकती है कि बच्चे जो है, वो गिरी हुई जितने भी जमीन पर गिरी हुई पत्तियां है उनको उटाएं और उनसे फिर पता लगाएं कि यह कौन से paid की leaves होंगी ठीक है? अब आगे देखो यहाँ पर, यह भी important है देखो, बच्चों को ना poem recite करना बहुत पसंद है ठीक है? तो poems जो होती हैं, वो recite की जाती हैं basically, तो बच्चों को poem recite करना और जो rhyme poems होती है उनको recite करने में बच्चों को बहुत मज़ा आता है हमें बच्चों को कभी भी force नहीं करना है poems को memorize करने के लिए ठीक है? तो हमने बच्चों पर pressure नहीं बनाना, दबाव नहीं बनाना कि आपको poem याद करनी ही करनी है अब हमें क्या करना है? कि बच्चों को na poem तो recite करानी है बढ़ ध्यान रखो कि उनको group में recite कराओ आप देखो यहाँ पर 3-4 point और clear होते है ठीक है? मतलब मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरीके से आपकी pedagogy clear हो रही है तो जो जो मैं आपको extra point बता रही हूँ प्लीज उन point को ध्यान में रखना क्योंकि जो भी मैं आपको point बता रही हूँ वो exactly ऐसे statement already seated के exam में आए हुए है तो ठीक है तोड़ा ध्यान से सुनना प्लीज हा देखो जैसे कि बच्चों को न हमें poem जो है वो क्या करानी चाहिए? recite करानी चाहिए एक important question आजाता है एक important line है यह and group में recite करानी चाहिए group में recite कराएंगे तो बच्चों को group activities में जो है उनको cooperation की भावना आती है collaboration करना आता है उनको मतलब एक दुसरे के साथ साहयता पूरवक काम करना आता है इसके लावा बच्चे interact करना सीखेंगे and one more important thing बच्चे जब पूर्म को recite करते है न तो बच्चों की pronunciation भी अच्छी होती है इसके अलावा पूर्म से बच्चों की imagination ड्वलप होती है ठीक है बच्चों को rhyme के बारे में पता चलता है तो यह सब चीजे जो है यह पूर्म को recite करने पर ही ड्वलप होती है तो देखो यहाँ पर पतियों का जो है यूज करके किस तरीके से अलग-अलग सुन्दर-सुन्दर जो है डिजाइन यहाँ पर बनाई हुए है तो यह ना painting जो है basically यह dry leaves से बनाई हुई है not painting basically picture तो एक artist है जो इंदोर मध्या प्रदेश से बिलोंग करते है बहुत important हो गए इसको तो तीन बार star कर ले न ठीक है तो artist का नाम क्या है विश्नु चिंचलाकर तो विश्नु चिंचलाकर जो है न वो dry leaves से pictures बनाते है और उनी से inspire होकर यहाँ पर यह लगाई हुई है pictures तो ऐसे dry leaves मतलब जो सूखी पत्तिया है न उनसे ऐसे picture बनाते है यह नाम आपको ध्यान रखना है यह important है direct question आज आएगा ठीक है अब next है ठीक है यहाँ पर Children may talk to their elders or to farmers or to gardener for knowing more about plant and discuss in the class तो बच्चों को encourage करो कि बच्चे अपने बड़ों से बात करें plants के बारे में इसके अलावा farmer से बात करें gardener से बात करें plants के बारे में और फिर class में discussion करें अब बच्चे discussion करेंगे जितना ज़्यादा बच्चे interact करेंगे उतनी ही class आपकी learner centered होगी और बच्चे जो है रूची लेकर चीजों को सीखेंगे interest के साथ चीजों को learn करेंगे encourage children to make friends with a tree देखो अब आपने बच्चों को encourage करना उनको कहो कि आपना एक पेड चुनो उस पेड को आप अपना एक best friend बनाओ उसे daily पानी दो उसका ध्यान रखो उसको observe करो and minutely observe करो बिल्कुल ध्यान से आपने अपने पेड को observe करना है क्योंकि अब वो पेड आपका क्या है एक दोस्त है तो आप ऐसा क्यों करेंगे कि बच्चों को आप क्यों कहेंगे कि एक पेड को अपना दोस्त बनाओ आप इसलिए ऐसे activity देंगे ताकि बच्चे न environment की तरफ जो है उनकी sensitivity बड़े उनको अपने rights के बारे में पता चले कि हमें environment में जो है क्या करना अपना योगदान देना है environment साफ सुतरा रहे environment होता क्या है इन सब चीजों के बारे में बच्चों को पता चलेगा इसके अलावा बच्चों को पेड़ पोधों की एहमियत पता चलेगी ठीक है तो इस तरीकी की activities बहुत ही अच्छी होती है I think second chapter में तो बस अभी इतना ही है ठीक है So यहाँ पर हमारा जो first and second chapter है वो complete होता है and इसके अलावा इसी तरीके से हम other chapters को भी complete करेंगे चल यह मिलते हैं next class में till then bye bye thank you so much for watching this video thank you आप पर साथ Instagram and Telegram पर भी चुड़ सकते हैं